जम्मो कश्मी रूरल लाइवलिहूड मिशन जिसको हम पॉपुलरली उमीद भी कहते हैं उमीद एक उमीद की तरह जो है दो हजार चौधा से काम कर रही है बट पिछले दो एक सालों में इसमें बहुत जादा स्पीड जैसा आपने कहा गती जो है वो आई है बेसिकली हम जिसको हम जम्मो में JKRLM कहते हैं उसका बेसिक परफिस लाइवलिहूड देना है मगर सिरफ लाइवलिहूड नहीं हम महिला की पूरी परिसनालिटी को डिवेलब करने में उसकी हेल्प करते हैं इसका मतलब यह है कि उसके हेल्थ हाइजीन उसका कान्फिडेंस उसका मिन शेत्र की महिला की और आल परस्टनालिटी को एक बदलाव लाने का प्रयास किया जा रहा है अगर हम और आल जेके आरलम की बात करें तो क्या-कैस के फेसर्स है उसके अबर में जाना चाहिए जी जेके आरलम बहुत और अगनाई स्ट्रक्चर के हिसाब से है जिस पे काम किया जाता है पहला है नॉन फार्म लाइवलिहोड याने की वो एरिया जिस में प्रॉडाक्ट डिभ L不会 को हो सकता है हैं लूम हो सकता ऐकि सी भी दुन आपका प्रॉडक्ट उसमें हम लोग develop करते हैं, महिला को उसमें मदद करते हैं ताकि वो उसकी livelihood आजी भी का बन जाए दूसरा है farm livelihood याने किसानी, farm livelihood में agriculture, animal husbandry, horticulture, floriculture, you name a thing and we are doing it, apiculture उसके इलावा हमारे पास financial inclusion एक बहुत बड़ा जो हमारा thematic area है, जिसमें कि हम महिला को bank के साथ काम करना सिखाते हैं, कि bank उनको किस तरीके से credit link करता है और bank के साथ हमारे पास पूरी army है, मेरे पास 1000 करीबन महिलाएं ऐसी हैं, जो कि financial inclusion में अपनी ही सखियां, अपनी ही जो बाकी महिलाएं हैं, उनकी भी help करते हैं इसके इलावा हमारे पास FNHW है, यानि कि जिसमें हम food nutrition जो महिला को दिया जाता है, उसको कोई दिमारी तो नहीं, उसको किसी तरह का medical check-up तो नहीं करवाना, वो भी हम cover करते हैं और gender inclusion, जिसमें कि महिला किसी भी तरह से, चाहे वो senior citizen है, चाहे उसको किसी तरह का कोई physical challenge है, या मानसिक तोर पे कोई challenge है, domestic violence है, इन सब चीजों पे हमारा काम होता है and definitely the last one, not the least one is institution building and capacity building, यह हमारा बहुत बड़ा anchoring theme है, जिसमें कि हम महिला को जो भी उसको अच्छा लगता है, उस हिसाब से उसको training देते हैं मेरा नाम रेनुगाटल है, मैं district samba, बियो गगवाल से हूँ, sorry मैं district samba से हूँ, मेरा असेजी का नाम जैवाबा सुर्गल है, मेरे बियो का नाम गंगीत है, मेरे CLF का नाम उजाला है सर, मैं 2014 में अउमीद के साथ जूड़ी, 2004 उसके पाए सर, जब मेरे शाट दी हुई थी, तो मेरे पास कोई रुजगार नहीं था, मेरे यो हाॉस्वेंन थे, वो प्राइवेट काम करते थे, किसी की गाड़ी चलाते थे उसके बाद जब मैं इसके साथ जूड़ी तो यह उमीद है वो मारे लिए एक उमीद लेकी आई ठीक है जब से यह उमीद आई है हमें हमने इसे हमारे पास यह पहले कोई रुजगार नहीं था कुछ नहीं था जब मैं इसके साथ जूड़ी तो मैंने सबसे पहले एक छोटा स काम शुरू करना चाहा, मैंने अमीद से अपने ऐसे जी से पचास हजार का लोन लिया और एक शोटा सा पोट्री शैड़र नाया, उससे हमने देखा कि इसे इस काम से हमें फाइदा हो रहा है, तो हमने सोचा कि चलो क्यों ना इस काम को थोड़ा और बढ़ाएं, हमने दवारा लोन लिया और हमने इस चैड़र को डवल किया, उसके बाद सरा हमने सोचा कि इस काम के साथ साथ कोई और काम करें, जिससे हमें और कोई प्राफिट मिले, तो हमने एक ट्रेक्टर लिया, यह हमारी खेतिवारी के काम के लिया आया, उसके बाद इसका भी हमें आच्छा प्र परकृद है पहले मेरे होस्पाइट किसी की गाड़ी चलाते थे फिर वो खुद अपना रुजगार संबालने लगे तुक है उसके बाद सरह हमने सोचा जो मेरे पास की हमारे गाउं की मैले यह सभी काम करती है तो मैं यह सोचती हूं मैं सभी को यह कहना साथती हूं कि उमीद है जो हमारे लिए एक भगवान का रूफ बन के आई है आप सभी महले हैं इसके साथ जूड़ो हमारे गाम की काफी लेडिस हैं जो इसके साथ काम करती है अमीद के साथ और मैं यह कहना चाहती हूं कि मैंने अमीद जब से हमारे इदर आई है हमें इतना डपैलमेंट हुआ इतना कि अभी हमने दस लाका लोन लिया है तो एक हमने डैम सोरी ट्रक खरीद है ठीक है और हमारे पास अभी दस अजार कपैस्टी का पोटिश है जब मेरी शादी हुई थी तो हमारे पास कोई बीजनस नहीं था अभी मेरा प्रहिवार है हमारी जाइंट फैमिली है सर तो ह एक उमीद ने एक उमीद जगाई है और आतम निर्बर एक सेल्फ रिलेंट महिला यहां पर है और एंप्लॉइमेंट जेनरेशन से लेकर एंप्लॉइमेंट गिवर बन चुकी है आज क्या कहेंगे ऐसी कितनी सेक्स स्टोडी आज असरल में देखिए बोल रेनू रही थी औ और आइम शॉर सभी दर्शकों को हो रहा होगा दो तिन चीजें इधर उठी है मैं चेंबर ओफ कॉमर्स से जो गौरव जी है इन्होंने फिगर्ज कोट करी मुझे बहुत खुशी हो रही है गौरव जी आपको बताते हुए कि आज की तारीक में 75,000 हमारे सेल्फ एल्फ ग अगले साल मतलब यह जो एप्रल से जो हमारा फिनांशल यर है दूसरी चीज मैंने इन्होंने बहुत अच्छी बोली नीतु जी ने कि वे फॉरवर्ड वे फॉरवर्ड इस दखी अगर किसी के पास विजन नहीं है कि मैंने अगला कदम कैसे लेना है तो वो बहुत जादा सोच है प्लानिंग की. Now what are the way forwards? We have, हम लोगोंने diversification में अपने आपको शामिल कर लिया है और मेरे पास उमीद सेवाएं service sector में हम enter कर चुके हैं. ना सिर्फ product development, ना सिर्फ farm livelihood. Now we are entering the service sector. जब मैंने service sector कहा, तो आप सोचेंगे क्या? जम्मू कश्मीर हिमाचल की तरह tourism destination है. हमने OYO के साथ homestays खोले, Honorable LG ने उनका उद्गाटन किया, launch किया, 75 homestays खोले और इधर ही challenges जो आप मैं बोल रहे थे, यही challenges इधर भी मैं आपको clear कर दूँ कि हमें बहुत challenge आए. जो शाक्स की बात हो रही थी, हमने वो face किया. और बहुत सारे ऐसे लोगों ने हमें dominate और intimidate करने की कोशिश की, कि यह नहीं चल पाएगा, tourism already एक circuit की शकल में हमारे साथ है. बट मैं आपको बताते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि वो करते हुए अभी हमें पांच महीने हो गए और मेरा जो success rate है इस homestays में वो 85% success rate है, which is a humongous success. और इधर हम अपने आपका भी course correction कर रहे हैं, हमें बहुत लोगों ने धमकी दी कि हमारी लड़कियों को धमकी दी कि वो बंद कर दीजिये, हम already है, tourist circuit है, गाड़ी वाले है, सब जोड़े हुए हैं, but we are sustaining and we will improve. 2023 में मैं 200 का target लेके जा रही हूँ, हमारे 75 से बढ़के, अगर 75 से इस समय हमारे 68 homestays पर आगए थे, हमारे बंद भी हुए, वो challenges के शकल में आए, हमने mid course correction करने की कोशिश कर रहे हैं, और 200 का target 2023 में रखा है, because I want to give the challenge back to the tourism industry, that we can do it. Right, this is the second part, दूसरा मैं ने बहुत अच्छी बात बोली कि हम लोग sustain कैसे करेंगे, sustainable करने का एक ही मूल मंत्र है, वो है diversification, value addition, अगर मेरी महिला दूद का काम कर रही है, तो उसको मैं chocolate बनाना सिखाँ, दूद को दूद बेचा तो कुछ नहीं बेचा, ये मेरा funda हमेशा रहता आपने उसको value add करके बढ़ाना ही है, तो भलवाल में मेरा बहुत अच्छा self-help group chocolates बना रहा है, इस बार सारस में भी उन्होंने खुब chocolate बेची, दिवाली में भी बेची, तो दूद का बन गई chocolate, second is हमारे animal husbandry के साथ हम एक credited agents के उपर training हो रही है, और मेरी 60 करीबन महिलाएं इसमें train होके सिवाई artificial insemination सब कुछ करेंगी वो जो janver के हिसाब से किया जाएगा, इसके इलावा हमारे पास बहुत जादा एक important चीज जो develop हो रही है, आपने जब मैं diversification की बात कह रही हूँ, for example basoli art, now basoli art miniature art की शकल में बहुत सालों से हमारे सामने है, मेरी महिलाओं को यु पेंटिंग के शाक्स बेटे हैं, तो मेरी लड़की का पेंटिंग की कौन खरी देगा, तो हमने diversify किया, हमने उनको बोला bookmarks बनाओ, छोटी चीज होगी, गलतियां नहीं दिखेंगी और बिकेगा, bookmarks बन गए, हमने costers बनवाए, basoli art के miniature art के costers बनवाए, and now I am telling them to create buttons, those शेर के सामने business का एक idea float करते हो, now there is another thing which is very important, which Gaurav ji also was feeling, after the homestays, हमारा दूसरा जो बहुत important service हम दे रहे हैं, वो है खाने की service, हमारी महिलाएं सदियों सदियों से अच्छा खाना बनाती रही हैं, मगर उस खाने का उनको पैसा नहीं मिलता है, क्यूंकि हमारे यहां थोड़ी जिज We have started canteen services, sales department का शुकरिया करना चाती हूं, उनके secretariat में जो canteen चल रही है कश्मीर में, वो मेरी महिलाएं चला रही है, DC किष्टवार का शुकरिया करती हूं, उसने अपने secretariat में उन्होंने हमारी महिलाओं को मौका दिया, हम लोग vendor की शकल में आगए हैं, आप हमसे खाना बन को लेंगे वो मिलेगा, और इसका जीता जाकता प्रमान सारस मेला है, जहां मेरी महिलाओं ने 11 दिन बिला खौफ कमस कम 15 स्टॉल्स लगाए, और आपको बताते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि एक दिन ऐसा गया जब धाई लाक रुपया, vegetarian का मेरी महिलाओं ने sales की, सो सिरफ आपको द्रण निश्चय करना है कि करना क्या है, उसके बाद planning की जरूरत है और उसके बाद hard work की जरूरत है, ये तीन तीन चीजें आपकी बन जाएंगी, रेनु जी की बात को मैं आगे बढ़ाती हूँ, देखो आपके सामने सामने इस महिलाओं ने तीन बार लोन्स ले लिए, तीन बार लोटाए, मसला ये नहीं है कि आपको बैंक लोन दे रहा है, बैंक ने भी वापस लोन लेना है, तो खूबसूरती स्कीम की ये है कि मेरी स्कीम का NPA 1.4% है सिरफ, याने non-performing assets मेरी स्कीम में बिलकुल नहीं है, ना के बराबर हैं, और 2023 में मेरी महिलाओं ने जमाने को सिखाना है कि zero NPA कैसे होता है, और अगर रेनू ने तीन लोन्स दे के अपने लोन लटा के अभी एक ट्रक, डंपर, ट्रैक्टर, पता नहीं क्या-क्या और बढ़ाना है, दसलाक का लोन लेने की हिम्मत है, और JNK बैंक ने इसको दसलाक का लोन देन की इनिशेटिव लिया, दोनों को शाबाशी, दोनों शाबाशी के बाएस है, तो महिला को सिरफ सोचना है, बाकी रास्ता आपने आप बनता है, राइट, सर हमारे जो गृप हैं हमारे गाउं में हैं, वो 115 हैं, एक साफंदर गृप हैं, और उसमें यह 1173 मिंबर हैं, जो य यूदिया हैं, 1193 हैं, तो यह सभी का म कर रही है, कुछ छोटथे चोटे काम से स्टार्ट होता है, ऐसा धनिया, सभी मेला ही काम कर रही है, और बहुत सारी मेला है, कि जिन्नों आपना रेरी खोलिया है, कुछ है कि जिन्नों आप पार्ल ego श्हार को शबड़ है, कुछ अब नहीं है, कुछ ना कुछ खरीदा अनुना, बहुत सारा काम की एक एशनी है, तो मैं तो यह इसे हैं, सभी मल्लाँ सो यह कहना चाहते हूं, कि दो जार चोड़ा से पहले तो मारे पास कुछ नहीं था, आज देखो, मारे पास अपना इतना बिजनस है, मैंने आपके असाथ जि अबिलिया है मेरे देवर जी हैं मेरे सस्यूम ऋमने पूरी परिवार में मिलकर आम अपने गव में यही बताते हैं लोग भी हमें हमारे हावड की मसाल जेते हैं कि देखो उनके गर में कितना काम कैसे उनके पास तो कुछ भी नहीं था लेकिन हमने कहा यह मैंmilD की तो मैं बहुत बहुत शुक्रियाοι करती हूं जो अमीद आई एक अगर युक्र एप agar bank के पास लोन लेन जाना हूं तो बहुत फार मिलती है ती हम असानी से ले जानी सकते है है और हम यह महिला है हमें ऐसे बाहर जाने का कोई मονग्रो का नहीं concept... जब से उमीड आई है ... हमें बाहर जाने का भी मुक्रकत मिलता है ... मैं करते हूं, मुझे घगता है ... हा .. और मैं सबढको ins security चाहँ मैं पकिता है ... बढ़ा सकते हो। अगर आप अमीद से लोन लेते हो तो उसका यह नहीं है जिक लिए है उसे इदर उदर बरबाद किया, बिलकुल नहीं लोन लिया है, उसको आप ऐसे करो, सही तरह इसका इस्तेमाल करो और वह दो किया है उसके बाद हमने एक लाख हो गया तो मैं यह चाहती हूं सब भी को यह कहती हूं कि आप लोन ले सकते हो बड़ी असानी तरीके से ले सकते हो लेकिन आप ऐसा करो कि लोन लेके प्रवाद मत करो अपना बिजिन्स को लो कोई बी काम करना हो थोड़ा गाटा होता है इसमें लेकिन अगर एक बार गाटा होता तो दूसरे बार उसमें ब्राफिट भी होता है हां दो चीजे आपसे जाना चाहूंगा एक को आने वाले समय में किस परकार इन महिलाओं की बेहतर तरीके से कैपिस्टे बिल्डिंग हो और दूसरा जो भी यहां पर राश्री के बारे में मैं ने बोला बिल्कुल सही है इस इस अ कोपरेटिव बनाना अगला कदम होना चाहिए क्योंकि हम अल्रडी क्लस्टर पे हैं यह क्लस्टर लेवल फेडरेशन जालरी बन रही है तो कोपरेटिव क्यों नहीं है और CLF registration as a cooperative society is our you know kind of initiative in 2023 also अभी तक क्यों नहीं हुआ मैं उसके उपर थोड़ा दो लाइने बोलना चाहूंगी क्योंकि जो जमू और कश्मीर के cooperative acts हैं उसमें कुछ ऐसे बिंदू थे जो cluster level federation या village organization के साथ माच नहीं कर रहे थे उसमें 89 का act हो गया 99 के act हो गया इसमें थोड़ा mismatch था अभी भी है त अभी कुछ दिन पहले हमारी मीटिंग लिया और यह बिल्कुल किया है कि CLF has to be registered as a primary cooperative society and one thing which I will definitely say कि जब हम बोलते हैं कि कि किसी business कोई bulk order आप सारस में ही मैंने यह कोशिश की थी महिलाओं को समझाने की कि bulk order के लिए जरूर जाओ कोई बड़ा wholesaler आता है उसको बोलो हम यह कर सकते हैं that is a challenge क्योंकि जो bulk order देगा आपको वो 50 जगा जा जाके उसकी collection नहीं करेगा आपने order की उसको एक ही जगा पे चाहिए उ कि दयाद रिष्टी मत दिखाए कि महिला को help कर रहें तो दया नहीं चाहिए बट business orientation चाहिए तो जब हम business orientation की बात करते है cooperative society is one of the rising sun and we are ready to be merged with that और कोशिश हमारी है कि अगर यह थोड़ा-थोड़ा हमारे wrinkles जो है मुझे पूरी उमीद है कि यह wrinkles हमारे अगले साल खतम हो देरा नहीं एपिरल आम वेरी वह प्रटल पे कुछ चैंज थांज ठील ग्राउंड पे चैंज जए एक महीना और लगेगा वी विल बी थारो विद धार और फिर हम बड़े ओर्ड लेने के लिए तयार है हम लोगों का टाइम बेस्ट नहीं करेंगे आपने कहा सारस सारस व पूरा क्रेडिट अपनी बॉस को देती हूं मंदीप माम को रीजन ये है वी वर लिटल हैजिटन्थ उसकी वज़ा ये थी कि हमें बहुत अच्छी लोकेशन नहीं मिल रही थी जम्मू में एक चैलेंज आ रहा था कि इतना बड़ा मेला जिसमें कि 15 से 20 स्टेट्स ने ये एकदम जैल कर गई क्योंकि बावेवली माता का अशिरवाद साथ रहा और हमारा वो म्यूजिकल फाउंटन का एरिया था और एक एक दिन में हमारा मतलब मैक्सिमम मेरे हिसाब से 15 से 20 हजार का फुटफॉल रहा और सबसे अच्छी बात ये है कि हमने निस्बड करके एक उसके साथ मिलके एक तीन दिवसिये वरक्शॉप भी वहीं कर वाली उसी लोकेशन में क्रॉस कल्चरल लर्निंग की वरक्शॉप कर वाली कि अगर केरला की 17 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने पार्टिसिपेट किया कि अगर गोवा की महिला काजू मीठे काजू क्र इसकिल देर वाज़ा का लेडी जिसको इतना इंफरमेशन थे अपने प्रोडक्त की मेरी महिला को नहीं थी मेरी महिला ने बोलना है कि आपने यह स्वेटर रेजी उन से बनाई यह उन हमने यहां से ली लिए अट सिट शी फिनिश्ट तसे बट एक केरला करनाटका की महिला से जब मैंने पूछा यह खिलोना कैसे तुमने बनाया उसने कहा यह उस लकडी का बना है यह मॉन्टैसरी स्कूल ऑफ एडुकेशन सिस्टम का क्वालिफाइड है यह पेंट वेजिटेटिव डाई बना है तो यह लर्निंग थी तो मेरी जो महिला है वो जब इन सशक्त महि साथ साथ बैठी खाना खाया खाना खाके बैठी होटल में इकठा बैठी बाते हुई यह लर्निंग बेमिसाल हुई लोगों ने जो सक्सस देखी वो मुझे नहीं दिखती मुझे यह सक्सस दिखती है कि आज की तारीक में मेरी अपनी टीम जेक आरलम की टीम वस नाट कुछें वो बोलते हैं माम अभी दिल्ली में भी जाके कंड़क्ट करवा सकते हैं एक जोश आगे हैं आज का सेशन बहुत अच्छा विवेक जी ने कंड़क्ट किया और बहुत इंस्पिरेशनल रहा तो एक टोल-free नमबर हमने जारी किया है और जी ने जारी किया था उस दिल इनागरेशन पे वो आप सब प्लीज नोट कर ले और यह पुखता होने वाला है इसमें हम पूरा स्ट्रक्चर नीचे लेडिस का शुरू करने वाले हैं हेलप लाइन के मदद से दिस नमबर विच इज 1 8 002 002 003 8 3 आप ये इस नंबर पर अगर कोई भी वहिला अभी भी मेरी बात सुनकर जॉइन करना चाहती है प्लीज कॉल करिए समझना चाहते हैं कुछ समान खरीदना चाहते हैं जो भी आपके सवाल है हम देने को तयार है अगर कोई हमारी महिलाओं को देना चाहता है ओर अपनी शादी का सत्संग का बर्देश का किसी किसम का ओडर आपके वाट्साप पर वाट्साप करिए हाई 972-825-3663-4